जिसको टीचर माना किसी को बताना है पहले एक घंटा अपन को पराए अच्छी तरह से पराए तो मुकर से एक चार को सुना सकेंगे नहीं तो सुना नहीं सकेंगे शाष्टर सुनाना सहज है ग्रंशापना सहज है पर बाबा की बाते सुनाना सहज नहीं है मुकह से निकलेंगी नहीं जब तर निश्य बुद्धी नहीं है माया जीत बनने के लिए हिमत नहीं है सची दिल से भगवान को अपना बनाने के लिए दिल उन से लगाई नहीं है सची दिल भगवान से लगाई नहीं है तो उसकी बात सुरा है कैसे हाँ हाँ ऐसे रास्ता दिखा सकते है जाओ भले पर खुद चल रहे है दुसरे को उसको चलता हुआ देख चलने लग परे सिर्फालो करे चलो ताइब बावरे वो सिख हैंदी है सुनना क्या है बोलना क्या है सुनने और सोचने पर सारी हमारी जीवन का अधार है सुनते है बाबा की बाहत बाकी तो अच्छे है कि सब के कान बहरे हो जाए है भले हमारे माफिक अच्छे बाबा की बाद सुन सकते है अच्छे तरह सुन सकते है बन्र बता हूं इस वाई दो मुली मैं बिन्ना ये ये डाल के सुनी थी दो मुली ये लेटिस्ट जो दो तिन साल से ने सुनी थी कुछ चाहिए कान में हमारा जो कान में डालने वाला है ना बनाशी को वापस दे दिया है मुझे नहीं चाहिए डाक्टर ने बना के दिया नहीं चाहिए मुझे अजब लग रहा था ची सुनी रहे पर क्यों डालू निकाल देती थी कितना बाबा हमारी ख्याल रखता है मन का भी रखता है शरीर का भी रखता है सबका रखता है कुछ अपन को ख्याल करने के जरूत नहीं है जरूत ही नहीं है ना ख्याल आवे क्यों तो मुझे अच्छा लगता है बाबा के चार पोस मैं सवा साथ तक तो सुना लेती हूं जाने वाले कुछ लेके भी जाए कुछ अच्छा ऐसा लेके जाए जो पुरानी बात कल की बात जो वहां की थी नहीं फिर से वहां जाकर न देखे न सोचे और सब उसमें परिवतन देखे वो कहासे परिवतन वा मदुबन से हुआ कैसे हुआ क्यों मदुबन में ठका हो गया गया बुद्धी को तो मुझे क्या करने का समय जा रहा है मुझे क्या करने समय जा रहा है यह बात जिसके ठका होई नहीं वो ऐसे बाबा के हाथों में खिलोने जैसे आ जाता है जैसे बाबा चलाए है वैसे चलता है मेरे को बहुत अच्छा लगता है यह आख्योंत्युत歹yst केल दाधियों कहती हूं मेरा किलो्ना भाबा हैं मैं भाबा का किलोना हूं भाबा किलोना है खेलते हैं शिवा है भाबाबा किलोना है ह待 जए सुनदर सुनारी जो झालो कुसे वे कोन है हमारा वैसे बच्चे किसको बच्चा नहीं होता है तो दिल दुखी होती है किसे खेलू लाइफ समझें बच्चे के लाइफ नहीं है भाबा के लाइफ नहीं है और बाबा के हम पर बच्चे खेलों में है दे खुश होता है बाबा हमको दे खुश हो है यह है बाहरा जाई क्योंकर हम करती थी कभी ब्रमा बावा ने तो अपनी कमाई से सदा खुश रहा है 84 जनम अंतिम जनम में अच्छा है मैंने बाबा को बहुत देखा है इन जैसा मनुष तन्न में कले युग के जमाने में ऐसा कोई इनसान नहीं था जमाना कले युग का है मनुष तन्न बाल बचो वाला धंदावा पार करने वाला पहन तो इन जैसा कोई देखा है नहीं लोकिक में भी परिवार में नजदीक बाबा इन जैसा कोई नहीं कलकता में गई न्यू मार्केट में बाबा जैसा दुकान किसका नहीं बाबा जैसा सबसे वैवार किसी का नहीं सबको अपना समझे बाबा को बाबा हरी को अपना समझे हर एक समझे यह हमारा है कब बाबा ने काई नहीं है मेरे दुकान के नौकर है देखा कभी नहीं बच्चे है कोई चोरी कर नहीं सकता बच्चा कुछ चाहिए तो बाबा से मांगो ना जूट बोल नहीं सकता सुखी रहे अब भी हमारा क्या है सब सुखी रहे ब्रमा बाबा सब सुखी रहे सच्चे सुखी रहे अंदर के सुखी रहे दुक का नाम निशार मेरे बच्चों में नहो कल परसु किसको कहा था मैंने दुख्यों करके बाबा को याद नहीं किया है बाबा के रूम में जगा आसुबाओं करो अगर क्यों आई हो मेरे रूम पर रूम प्राब्रम लेकर बाबा के पास जाओं कभी नहीं तभी तो बाबा का प्यार आज दिन तक भी मिलता है वंडर्फुल है डादी का फोन आया सुब को मेरे हाथ पे मुली दादी के मूली है यह अगले है मुली में क्या है वो मुझे सुना रहे हूं इसको सुना रही हूं सारी उम्रिये किया है कि तरा मज़गी लाइफ है बाबा सवेरे सवेरे क्या करता है बाबा कहता है बाबा को देखो और किसी को देखने के बज़े तुम बाबा को देखने के आदफ चोड़ो बाबा को देखने के आदफ डालो यहां के स्था के लिए हर रोम में बाबा का फोटो रखा आदे कि लिए है। चाहे बाबा को देखने के लिए बाबा से सुनने के लिए अब बाबा जैसा सोचने के लिए भागेवान वो जो बाबा जैसा सोचे जो बाबा सुनाता है ना सुनाशे बाबा इसको सुनाता है जो अंदर से बाबा इसको सुनाता है बच्चा पर ये बीचार करता है चीता से बीचार करके पर अचीता से पर सारे दिल में जो अन्भाव है ना वो सुनाता है पर हम लोगो तो पता है, ये शे बाबा सोना रहा है, ये बर्मा बाबा सोना रहा है, मुली सुनते, सुनते, अपर समिज में आता है, ये मुली, ये बाबा, ये बर्मा बाबा के बोला है, ये बर्मा बाबा के बोला है, कभी सुनते हो ऐसे ध्यान से मुली, शेव बबाबा कहते है मुझे याद करो यह कहता है विच्छा सगमत्हन करना पड़ता है यह समझता हूँ चेंज हो जाए तो बहुत अच्छा यह बचा चेंज हो जाए यह क्या करता है पर द्रामा में इसका पाट है क्या करो कम पद्वाना होगा आप अच्छा परुषाद करें तो अब यह कोन कह रहा है मा है रगजाती है ड्रामा अधि बना बना है पंदपुशंगम यूग है अब करना है इस विचासागर मत्तर विचासागर मत्तर माना गैराई विचार में जाना अंदर डीप जाना भगवान क्या सुना रहा है उसी बीचार करना और कोई बाद दिर बावाने का है बाइर के बुक लिखेने वाले बहुत उशार हुशार है वो पानिलग पढ़ते हैं यह पुख पर अच्छा है एक दो को सोनाते हैं पुख पानिले देते हैं मैंने कभी बाइर वाले को टच नहीं किया होगा बाद अच्छा है तपर के देखना लग गई बुद्धी उसमें पर उन जैसा लिखने उन जैसा बोलने का कलम चलेंगा बोलने का सोचने का चलेंगा लाइँ जो बाबा सुनाते है न वो ही बड़ा डीप है योग लगेगा सुनाने वाले से नहीं तो योग लगेगा जिसे बुक लखा है जो तब ही हम जो ऐसे मेले फलारा तीरा पाजिटिव थिंगे ये मेरे को लगता है गर बर शर बर है सुनाने वाले बुद्धी चली जाती है ये सुनाने बर अच्छा है और तुम क्या सुनाते हो तुम बाबा जो सुनाता है वो सुनाओ ना मिक्स अपना न करो ना मैं उशारू ना मैं डलू या कैंगे मेरे जैसा उशार कोई नहीं है या तो मैं तो इन जैसा तो नहीं कर सकती हूं ना और इन जैसा थोरी कर सकते हैं इन जैसा कोई किस जैसा कर नहीं सकता कोई जिसका जो चाहे मैं इन जैसा करूँ फाल टू टाइम इस पर बाबा जैसा कर सकते है अलव है यही हमारे स्कूल में पास होना हो बाप को कापी करो वैसे टीचर अलग किनारे हो जाता है परीख्या के समया हमारा टीचर मदद कर लेता है चलो इसके तो बाहिए इसे भी ठीक नहीं है पिचार मदद कर लेता है मेरा बच्छा पास झाल चावे लिगाए बाद मेरत जाओ यार को यार प्र ज encant ज़ Volume पेपर देकर घबराया तो नहीं, आप पेपर बुकत अठना आए, नहीं घबराओ नहीं, तब टीचर को याद हो गिया, पेपर ने पास हो गिया, अच्छा, पराई दमाग भी नहीं बैठी, टीचर के लिए रिरगाड तो रखो, तो दून नहीं है मेरे से, देख रहा है मेर को, उसको जब तक घर वापस जाए, तब तक हमको मदद कर रहा है, तो बाबा कैसा हमको परहता है, कितना कल्यानकारी बाबा है, इस बात को भूल और बात के चकर में आना, या किसके साथ टकर खाना, यह अपने बुद्धी की शक्ति खतम करना, दो बाते हैं, या किसी के चकर पर भाव में आ गये, बस, या किसी के साथ टकर खाया न, तो शिंधी में कहते हैं, अब हिंदी कैसे सुनाओ, देगरा कुने को लगे, तो भी कुना मिठा, मुठा, या बिचारी उसके लिए मुशिवत है, कुना देगरे को लगे, कौन, पतीले को, अगर मठी का बढ़ता है, तूटेंगा कौन, वो उनको लगे या वो उनके लगे, तकर खाना माना, अपनी दिल को टोड़ना, तो ऐसा कच्छा मठी का दो रही हूं, तकर में कभी निया ना चाहिए, किसके साथ भी तकर में आना माना, अपनी दिल को टुक्रा, टुक्रा, टुक्रा कर देगा, तो दिल जुटती नहीं, रोने में करह नहीं सकेंगे, कितना आशो पोचने के लिए दस उरूमाल भी खलाज कर दो आशो पोचने नहीं सकेंगे बाबा उसको क्या करेगा परिवार क्या करेंगा परिवार में में कोई अपना नहीं लगेंगा बाबा भी पता नहीं परमधावनवासी या अव्यक्त पता नहीं बैठा है बाबा कहते हैं बाबा को वो लहना देते है मेरा बाबा समय से ओ बाबा नको मेरा बाबा प्यारा बाबा किसी के साथ भी बुद्धी का टकर हुआ तो नुकसान अपन को हुँआ जिसके साथ हुआ उसको नहीं हुँआ हमको हुँआ इसलिए अपन ऐसा बाबा हमेश कहते थे अपने सिर का ख्याल रखो दिल दिमाग दोनों आपस में कठे है दिल यहाँ है दिमाग यहाँ है दिल साफ है दिल भाग ठंडा है सुभाव सरल है सफलता साथ है अच्छी अच्छी बाती है अच्छा जीने के लिए तो हमने तो बाबा से जनम ते बाबा पर आते ही कभी भी आख से दुखका आशू नहीं बाया है इसलिए बाबा ने बरी दिल से पालना दी है पराया है अब पास्छी अदर में आने के लिए लाइक बनाया है बनाया तो उसने है नशा है हम साधारन बात नमबर नहीं लेने वाली है सिर्वेजन्ती वाला में नहीं आनाया है अबर आनर क्या कहता है बाबा यहां ड्रामा यहां हरेक अपार अच्छा है कोई खराब नहीं है कौन है खराब यहां कौन है समपुरान कोई बना नहीं है बन जाएंगे हम ही तो बनेगे जरू पनेगे टाइम के पहले बन करके बाबा के सामने हादूर होंगे ऐसे नहीं के टाइम परा है टाइम के पहले बन करके बाबा के सामने हादूर होंगे दरादा खुले पहले हम जाएंगे कितनी अच्छी बात बाबा ने बोली मुक्ती का गेट पीछे खुलेगा पर तुम जीवन मुक्ती में आओ मुक्ती का गेट सब कुछ तुम मुक्ती धा में जाएंगे तुम सेदा उपर से जीवन मुक्ती में आएंगे और कोई जीवन मुक्ती में नहीं आते है तो मुक्ति का गेट खुले सब आत्माएं आराम से यहां के दुख के दुन्या से छुटी लेके चले जाएं तो यह बाते भी चाह सागर बाप मिला है ब्रमा बाबा इतना साख्यातु उस्वरूप हमने सामने मिला है कैसे करो करके दिखला रहा है सच्चा परमात्मा बाप है तो सच्च सकला रहा है तो जूठी बाते बुझे रखें क्यूं जूठ को अंदर से निकाल के फैंक देना है जूठी को सफा करो कल क्या बढ़ा किच्रे को सफा करो इतना भी किच्रा न रहे अंदर तो कहेंगे बिलकल वंडर्फुल है ये बराज साफ दिल वाला है सद्दाई सच बोलता है इसकी चेहरे पर सद्दाई चमक है आंखों में दया और सने है वो तब होंगा जब हमको क्या करने का है और अब क्या करने का है बस ये याद रहा है हमको क्या करने का है अब क्या करने का है बग लास्ट एर की ये बात फलन साल की ये बात तीसर की ये बात अब वो ही करेंगे जो दो साल पर एक, दस साल पर बाजाद करेंगे अब वोई करना है फुटर क्या होगा क्या होगा कुछ नहीं होगा तो ये अपने आप को अपना ही मित्रमान अपना शत्रु नहीं बन जा है अपना मित्र मानना, जानना अब बाबा को अपना मित्र बनाना साथी बनाना और जो बाबा के सामने आए वो भी बाबा का बन जाए सद्दा बन के रहे ये शेवा है सद्दा जहां का दृर्ग शेवा है यह क्यों बड़ा है शीवा बहुत है